ज्योतिष के अनुसार चंद्रमा मन, माँ और सुंदरता का कारक माना गया है। जब कुंडली में चंद्रमा शुभ प्रभाव देता है तो बहुत सी खुशियां आपके जीवन में आती हैं। सुख, शांति, मनचाहा लाइफ पार्टनर और माँ, ये सब आपको चंद्रमा से ही मिलते हैं। चंद्रमा अगर अच्छा है तो इन सब का सुख मिलेगा। अगर चंद्रमा खराब स्थिति में है तो इन सबसे वंचित होना पड़ेगा। अगर आपका चंद्रमा कमजोर है तो ऐसे में मेंटल टेंशन, स्ट्रेस, माँ को तनाव और तन मन से संबंधित परेशानियां, लाइफ में भटकाव बना रहता है। लाख प्रयत्न करने के बाद भी व्यक्ति के जीवन में स्थिरता नहीं आती। चंद्र ग्रह से जुड़े बहुत से ऐसे उपाय हैं जो आपको मैंने बहुत सी वीडियोस में दिए हैं, पर आज की ये वीडियो भी चंद्रमा के ऊपर ही है। इसको मैं इसलिए दे रही हूँ ताकि चंद्रमा कभी किसी का कमजोर ना हो। चंद्रमा को मजबूत करने के लिए आज मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताऊंगी जो आपके मन की नकारात्मकता को तो दूर करेंगे ही, चंद्रमा को भी मजबूत करेंगे। इससे बाकी के सभी लाभ भी आप प्राप्त कर पाएंगे। आपके लाइफ में पॉजिटिविटी आएगी, सकारात्मक विचार आएंगे और इसके साथ साथ माँ का सुख मिलेगा। चंद्रमा के उपाय करने से बहुत सी चीज़ों को सुधारा जा सकता है। जब आपके मन की स्थितियां अच्छी होती हैं तो आपके निर्णय सही होते हैं। जब आपके मन की स्थितियां अच्छी होती हैं तब आप किसी भी क्षेत्र में सफलता पाते हैं। तो चलिए जानते हैं सफल होने के उपाय, यानी कि चंद्रमा को स्वस्थ करने के उपाय, चंद्रमा को अच्छा करने के उपाय और चंद्रमा को सकारात्मक करने के उपाय। इन उपायों को करने के लिए सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि आपकी कुंडली में चंद्रमा की स्थिति किस प्रकार की है। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा की स्थिति कमजोर है तो आप ये उपाय कर सकते हैं जो आज मैं इस वीडियो में आपको दूंगी। अगर आपको नहीं पता कि आपके चंद्रमा की स्थिति किस प्रकार की है तो आप किसी योग्य ज्योतिषी से इसकी जानकारी ले सकते हैं कि आपका चंद्रमा कुंडली में कैसा है, और आप लक्षणों के आधार पर भी ये जान सकते हैं कि कुंडली में चंद्रमा की स्थिति अच्छी नहीं है। अगर आपका मन परेशान रहता है, मानसिक तनाव रहता है, धन की दिक्कतें बार-बार होती हैं और माँ की दिक्कत आपको बनी रहती है, माँ के साथ संबंध अच्छे नहीं हैं या माँ का आपको सुख प्राप्त नहीं है, तो भी चंद्रमा कमज़ोर माना जाएगा। आप ये उपाय कर सकते हैं। चंद्रमा को मजबूत करने के लिए सोमवार का व्रत करना बहुत ही अच्छा साबित होता है। ऐसे में आप 5 या 11 सोमवार के व्रत करें और इससे भी आपका चंद्रमा धीरे-धीरे मजबूत होगा। चंद्र ग्रह को मजबूत करने के लिए शिव का पूजन करना बहुत श्रेष्ठ उपाय है। शिव के सर पर विराजमान है चंद्र। ऐसे में अगर आप शिव पूजन करते हैं तो आपका चंद्र मजबूत होता है। इसके साथ साथ द्वादश ज्योतिर्लिंगों की यात्रा करने से भी, उनका पूजन करने से भी चंद्रमा बहुत अच्छा होता है। अगर आप इनकी यात्रा कर पाएँ तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप नहीं कर पाते तो ऐसे में दान दे सकते हैं। चावल, चांदी, दूध, इन चीज़ों का दान आप कर सकते हैं।
और इसके साथ साथ एक रत्न आता है जिसे हम मोती कहते हैं, तो मोती साक्षात चंद्रमा का रूप माना गया है। अगर आप अपने हाथ में मोती धारण करते हैं तो ऐसे में भी चंद्र मजबूत होता है। पर जब भी कोई रत्न धारण करना हो, किसी योग्य ज्योतिषी से पूछकर धारण करें, क्योंकि अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा की स्थिति बहुत कमजोर है, ऐसे में अगर आप मोती धारण करेंगे तो उसका नकारात्मक प्रभाव आपको देखने को मिल सकता है। इसलिए आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि चंद्रमा की स्थिति किस प्रकार की है, आपको दान करना चाहिए या आपको रत्न धारण करना चाहिए। इसके लिए आपको योग्य ज्योतिषी से राय लेना बहुत ज़रूरी है। आपको एक और कार्य मैं यहाँ पर करने के लिए बताऊंगी, जो अगर आप करते हैं तो आपको इसके जो प्रभाव हैं वो बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। रात को सोते समय, जब आप रात को किसी भी समय पर सोएं, सबसे पहले आपने पानी का ग्लास लेना है। उस पानी के ग्लास को आप अपने सिरहाने पर रखकर सो जाएं। सुबह जब उठें, सबसे पहले कार्य आपने यही करना है कि इस पानी के ग्लास को घर से बाहर ले जाकर किसी वृक्ष में डाल देना है। इतना करने भर से आपके चंद्रमा के जो नेगेटिव प्रभाव हैं वो दूर होते चले जाएंगे। अगर आपको किसी तरह की मानसिक परेशानी है, किसी तरह की आपको आ, किसी का भय है, किसी की चिंता है या तनाव रहता है, तो धीरे धीरे ऐसा करने से आपका तनाव बिल्कुल दूर हो जाएगा। एक और उपाय जो चंद्रमा के लिए बहुत श्रेष्ठ माना जाता है, आजकल बारिश का मौसम है, तो बारिश के मौसम में आप बारिश का पानी किसी बोतल में इकट्ठा करके अपने घर में स्थापित कर सकते हैं। इससे भी चंद्रमा लाभ देते हैं। बारिश के मौसम में जब बर्फ़ पड़ती है या ओले पड़ते हैं, जिसे हम ओले कहते हैं, तो ऐसे ओले भी आप शीशी में इकट्ठा करके रख सकते हैं। कांच की एक शीशी ले लें, उसमें बारिश का पानी या फिर ओले इकट्ठा करके रखें। जब वो पानी बन जाएगा तो भी आपको उसको संभाल कर रखना है और आप इसे घर के ईशान कोण में रख दें। ऐसा करने से आपका चंद्रमा मजबूत होता है। चंद्रमा मजबूत करने के लिए ये बहुत ही अच्छा उपाय माना जाता है। बहुत ही साधारण सा है, इसमें आपका कोई भी ज़्यादा पैसा भी खर्च नहीं होगा, धन भी खर्च नहीं होगा और आपको लाभ भी उतने ही ज़्यादा मिलेंगे जितने आप किसी बड़े-बड़े पूजा पाठ से ले सकते हो। बारिश का पानी आप किसी भी दिन इकट्ठा करके रख सकते हैं। इसके लिए कोई भी दिन या वार का ध्यान रखने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बारिश तो किसी भी समय आ सकती है। आप ये पानी कभी भी इकट्ठा करके शीशी में, कांच की शीशी में डालकर रखें और घर के ईशान कोण में रख दें। ऐसा करने से आपका चंद्रमा मजबूत होगा और घर के बाकी सदस्यों में भी शांति बनी रहेगी। सुख और शांति का अनुभव आपको होगा, लड़ाई झगड़े कम होंगे और जिस घर में चंद्रमा की स्थिति कमज़ोर है वहाँ चंद्रमा अपना अच्छा लाभ देना शुरू कर देगा। तो इस प्रकार से इस उपाय को करना है। बहुत साधारण सा उपाय है और आपको इससे लाभ कई गुना ज़्यादा मिलने वाले हैं। अब आगे के उपाय की बात करते हैं। चंद्रमा को मजबूत करने के लिए आज मैं आपको कई सारे ऐसे उपाय बता रही हूँ ताकि आपको किसी और जगह पर जाने की ज़रूरत ना पड़े और आप धीरे-धीरे इन उपायों को करके अपने चंद्रमा को बहुत अच्छा और मजबूत कर पाएँ। आपने क्या करना है, जब भी कभी आपको मौका मिले जीवन में एक बार आप गंगा स्नान अवश्य करें।
वैसे तो हर व्यक्ति को साल में एक बार गंगा स्नान अवश्य करना चाहिए। इससे पूरा साल के लिए चंद्रमा की स्थितियां बहुत अच्छी हो जाती हैं। आपकी कुंडली में चंद्रमा कैसा भी हो, कितना भी ख़राब हो, आपको उसका नुकसान नहीं होता, आपको लाभ प्राप्त होते हैं। तो ऐसे में हर साल जब भी पूर्णिमा का दिन हो, अगर आप उस दिन गंगा स्नान करते हैं तो बहुत लाभ मिलते हैं। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हो तो पूर्णिमा के दिन अपने नहाने के पानी में आप थोड़ा सा गंगा जल डालकर ज़रूर नहाएं, इससे भी आपको लाभ प्राप्त होंगे, इससे भी आपका चंद्रमा मजबूत होगा। आपको उतने लाभ तो नहीं मिलेंगे जितने गंगा स्नान से मिल सकते हैं, पर हाँ, कुछ ना कुछ हद तक धीरे-धीरे ही सही चंद्रमा मजबूती की तरफ चलता चला जाएगा। इस प्रकार के उपाय आपको अपने जीवन में ज़रूर करने चाहिए। इससे आपके लाइफ में कोई भी जो दिक्कत है, जो परेशानी है, जो तनाव है, जो मुश्किलें हैं, वो धीरे-धीरे दूर होती चली जाती हैं। और आगे जो मैं बताने वाली हूँ वो है नियमित पाठ। शिव चालीसा का नियमित पाठ करने से बहुत लाभ मिलते हैं। शिव आराधना करने से भी लाभ मिलते हैं। सोमवार का व्रत, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, सोमवार का व्रत भी चंद्रमा को मजबूत करता है, परंतु शिव चालीसा पढ़ने से बहुत उत्तम लाभ देखे गए हैं। जिन व्यक्तियों का चंद्रमा कमजोर है, घर बैठकर ही सही शिव चालीसा का पाठ अवश्य करें। सावन का महीना जब भी आएगा तभी आप शिव चालीसा अगर शुरू कर देते हैं तो चंद्र बहुत मजबूत हो जाता है। ऐसा अगर आप 40 दिन लगातार करते हैं, सावन के महीने के पहले दिन से आप शुरू कर लें और 40 दिन तक लगातार शिव चालीसा का पाठ करें, चंद्रमा से संबंधित कोई दिक्कत आपके जीवन में नहीं आएगी और चंद्रमा हमेशा के लिए मजबूत हो जाएगा। तो ये जो पाठ है ये आपके जीवन की समस्याओं के हल के लिए एकमात्र पाठ कहा जाएगा, जिन लोगों के कुंडली में चंद्रमा कमजोर स्थिति में है। तो शिव आराधना से और बाकी सभी जो मैंने उपाय बताए हैं उनसे आप अपने चंद्रमा की स्थितियों को बहुत मजबूत कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। इसी प्रकार के और बहुत से उपाय चंद्र ग्रह को मजबूत करने के लिए, बाकी सभी ग्रहों को मजबूत करने के लिए मैं बहुत सी वीडियोस में बताती रहती हूँ। इस तरह की वीडियोस को और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले विषय के साथ। आपका इसे देखने के लिए धन्यवाद।